दोस्तों के आप भी मानते हैं कि भारत और आंस्ट्रेलिया के बीच दोबारा विश्व कप फाइनल मैच हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों पकड़ड ही गई आंस्ट्रेलिया की बेईमानी आखिरकार दोबारा आयोजित किया जाएगा वर्ल्ड कप 2023 का फाइनल मुकाबला जिसकी तारीख कभी कर दिया गया है एलान आस्ट्रेलिया के प्रधान मंत्री और हमारे प्यारे मोदी जी ने मिलकर ICC से बातचीत कर दोबारा फाइनल मैच करने की खुशखबरी करोड़ों हिंदुस्तानियों को सुनाई है तो आखिर कब और कहां खेला जाएगा दोबारा विश्व कप का फाइनल मैच कितने बजे शुरू होगा महा मुकाबला कैसे इतिहास में पहली बार हो रहा है दोबारा फाइनल कैसे खुद ऑंस्ट्रेलिया के प्रधान मंत्री ने हाथ जोड़ कर मांगी हिंदुस्तान से माफी और मानली अपनी गलती से सब कुछ हम आपको अपने इस वीडियो में दिखाएंगे लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है दोबारा फाइन्स मैच में कौन सा भारती ये बल्ले बाज शतक लगाएगा नीचे कमेंट करके जरूर बताएए दोस्तों विश्व कप 2023 के फाइनल में टीम इंडिया को मिली हार के पीछे की कहानी कुछ और ही थी भारत और ऑंस्ट्रेलिया के बीच हुआ अहमदाबाद के मैदान पर फाइनल मुकाबला एक नहीं, दो नहीं, बलकि कई बढ़ी बढ़ी बेमानी और साजिश से टीम इंडिया को हराया गया ये तो पूरा क्रिकेट जान गया कि भारत चैंपियन नहीं बन सका लेकिन कितनी गंदी चाल कर ऑंस्ट्रेलिया ने यह भी हासिल की है ये सब कुछ हम आपको बताते हैं एक नहीं, दो नहीं, बलकि कई निकल कर सामने आई है दोस्तों, ऑंस्ट्रेलिया के खतरनाक खिलाधी ट्रेविस हेड ने कप्तान रोहित शर्मा का कैच छोड़ डेच दिया था रोहित नॉट आउट ये बाद जैसे ही पूरी दुनिया को पता चली, करोड़ों हिंदुस्तानियों ने जम कर विरोध किया ICC से अपील करने से लेकर ऑंस्ट्रेलिया के खिलाफ जम कर नारे बाजी हुई उन्हें अपनी गलती मानने को मजबूर किया गया, बलकि ऑंस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर ने भी जो बयान जारी किया उनकी बातों ने करोड़ों हिंदुस्तानियों का दिल जीत लिया लेकिन आपको बता दें, भारत को मिली हार बैमानी के हार का इंसाफ दिलाने के लिए हमारे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी भी दिल से करोड़ों हिंदुस्तानियों के लिए LDDDH रहे थे पहले उन्होंने ICC से बातचीत की दोबारा फाइनल मैच करने के लिए गुहार लगाया और फिर ऑंस्ट्रेलिया रवाना होकर प्राइम मिनिस्टर से मीटिंग किया ये मीटिंग रात में करीब त्री घंटे तक चली इसके बाद मोदी जी ने करोड़ों हिंदुस्तानियों के लिए खुश खबरी दी और अब खुद ऑंस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर ने बयान देकर करोड़ों हिंदुस्तानियों का दिल जीत लिया चलिए अब हम आपको ऑंस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर का बयान बताते हैं उन्होंने फाइनल दोबारा कराने को लेकर क्या प्रतिक्रिया दी है ऑंस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर एंथोनी ने बयान देते हुए कहा कि मैं अपनी गलती स्विकार करता हूँ हर किसी के सामने हमारी टीम की बेइमानी आ गई है प्लीज हम लोगों को माफ कर दिया जाए जो भी प्रोसीजर होगा मुझे फॉलो करेंगे हमने दोबारा फाइनल मैच करने के लिए ICC से अपील कर दिये ICC में दोबारा फाइनल कराने के लिए तयार है BCCI और ICC जो भी चाहेगी जो भी कहेगी उसके लिए हम हमेशा कहेंगे और हम ही भरेंगे मैं चाहता हूँ कि टीम इंडिया को इंसाफ मिले और एक बार फिर इमानदारी के साथ विश्व कप का फाइनल मैच कराया जाए इतना ही नहीं आगे भी उन्होंने कहा कि मैं अपनी सभी खिलाड़ियों की तरफ से करोड़ों हिंदुस्तानियों से माफी मांगता हूँ आप सभी लोग दिल से माफ कर दीजिए तयार है लेकिन अब आपको क्या लगता है इस बार दोबारा फाइनल मैच टीम भारत और अंस्ट्रेलिया के खिताब पर कबजा करेगी नीचे कमेंट करके जरूर बताएं इसी दर्मियान ग्लेन मैक्सवेल भी हार के बाद रिंकु सिंह की तारीफ करने के लिए माइक पकड़े डियेच लेते हैं और उनके लिए कुछ अनमोल शब्द कह डाले चलिए अब हम आपको बताते हैं हार के बाद भी मैक्सवेल ने कैसे लोटाया रिंकु सिंह पर अपना प्यार मैक्सवेल ने बयान देते हुए कहा कि रिंकु सिंह भारत के लिए उभरता हुआ नया खतरनाक खिलाड़ी है सभी टीमों को अब इस बल्लेबाज से बचकर रहना होगा इस खिलाड़ी में अंतिम गेंद पर छक्का लगाने की क्षमता है ये बल्लेबाज लंबे-लंबे छक्के लगाकर अपनी टीम को जीत दिला सकता है इसके अंदर ऐसा कारनामा करने की ललक नजर आती है कोचिंग को IPL में भी खेलते हुए देखता हूँ ये हरफन मौला बल्लेबाज है ये केवल अपनी नजर टार्गेट पर रखते है सामने कोई भी गेंद बाज हो वो जम कर कुटाई करना जानते है केवल इतना ही नहीं मैक्सवेल ने आगे बयान देते हुए कहा कि भारतिय टीम को दुनिया का सबसे खतरनाक खिलाड़ी मिल गया है जो बड़डे ही आसानी से अपनी टीम को जीत दिला सकता है मेरी इनको सिंह जैसा बल्लेबाज विश्व में मैंने नहीं देखा है उनकी बल्लेबाजी का में बहुत बढ़ा दीवाना हो गया हूँ इन्होंने IPL में लंबे लंबे छक्के लगा कर बहुत लोगों का दिल जीता है तो देखा आपने किस तरह से मैक्सवेल भी रिंकू सिंह की बल्लेबाजी के दीवाने बन गए लेकिन अब आपको क्या लगता है कि रिंकू सिंह जायसवाल और इशान किशन में कौन है दुनिया का सबसे खतरनाक बल्लेबाज इस बात का जवाब नीचे हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर दीजिए लेकिन इस मैच में हमारी टीम जीत दर्ज करने में नाकाम्याब रही इस मैच में हमारी टीम की तरफ से सभी खिलाड़ियों ने बहतरीन प्रदर्शन करने का पूरा प्रयास किया लेकिन जान बूज कर भारतिय टीम मैनेजमेंट में ऐसी पिछ बना कर दी है कि जिस पर हमारे गेंद बाजों का बेहतर प्रदर्शन देखने को नहीं मिला इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा कि इस मैच के अंदर हमारी टीम की तरफ से कोई भी खिलाड़ी ऐसा नहीं था जिसने शांदार प्रदर्शन किया हो लेकिन इस मैच में अगर हमको हार मिली है तो उसके पीछे भारतिय टीम मैनेजमेंट की सबसे खराब रणनीती रही है तो वहीं पे रिकी पॉंटिंग ने बयान देते हुए कहा कि भारतिय टीम को आंस्ट्रेलिया के खिलाफ शांदार जीत मिली है जिसके लिए भारतिय टीम को हार्दिक शुभकाम नाए लेकिन इस मैच में भारतिय टीम की जीत के साथ ही ज्यादा खुशना हो भारतिय टीम क्योंकि भारतिय टीम की तरफ से इस मैच में बल्ले बाजों का बहतर प्रदर्शन तो देखने को मिला था ना ही गेंद बाजों का प्रदर्शन अच्छा था और ना ही फिल्डिंग अच्छी थी तो शायद भारत इस मैच को बेढ़े अंतर से जीत जाता अगर ये डिपार्टमेंट में भारत अच्छा करता तो इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा कि इस मैच में हमारी टीम के बल्ले बाजों ने भी बहतरीन बल्ले बाजी की लेकिन ऑनस्ट्रेलिया की टीम के गेंद बाज बहतर प्रदर्शन नहीं कर पाए ऐसे में भारत खुश ना हो क्योंकि भारत को अब हम अगले तीनों मैचों में हरा कर इस सीरीज को अपने नाम करने वाले तो वही पे शेन वाटसन ने बयान देते हुए कहा कि भारत और ऑनस्ट्रेलिया के बीच खेले गए इस मैच में भारतिय टीम की तरफ से सभी खिलाड़ियों ने बहतरीन प्रदर्शन किया भारतिय टीम के जीत के बाद काफी खुश दिखाई दे रही है टीम लेकिन भारत जीत से ज्यादा खुश ना हो क्योंकि इस मैच के अंदर भारतिय टीम का काफी ज्यादा बहतरीन प्रदर्शन देखने को नहीं मिला है बलकि उनका थोड़ा सा बहतरीन प्रदर्शन देखने को मिला है अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा कि इस मैच में भारतिय टीम की तरफ से बल्ले बाजों और गेंद बाजों का बहतर प्रदर्शन देखने को मिला हो या नहीं, लेकिन अब हम आने वाले तीन मैचों में बहतर प्रदर्शन करेंगे और जीत दर्ज करने के साथ स सीरीज को अपने नाम करेंगे? ऐसे में अब भारतिय टीम हमारे खिलाफ हार के लिए तयार रहें तो वही पर एडम गिलकरिस्ट ने बयान देते हुए कहा कि भारतिय टीम ने ऑंस्ट्रेलिया के खिलाफ शानदार जीत दर्ज की। ऐसे में भारतिय टीम ज्यादा खुश हुए कहा कि इस मैच में ऑंस्ट्रेलिया की टीम की गेंद बाजी ने ज्यादा रन दे दिये हाला कि हमारे बल्ले बाजों ने काफी ज्यादा बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए मैच को रोमांचक तरीके से जीतने का प्रयास किया लेकिन उसमें वो नाकामयाब रहे ऐसे में भारत की टीम ज्यादा खुश न हो क्योंकि हम भारत को आने वाले तीन मैचों में हराने वाले हैं और हराकर सीरीज को भी अपने नाम करते हुए दिखाई देंगे हम तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि भारतिये टीम की जीत का असली हीरो कौन है कॉमेंट्स एक्शन में जवाब जरूर दीजिएगा ऐसे में भारत की तूफानी बल्ले बाजी देखकर तमाम दिखजों का बढ़धा बयान सामने आया है ऐसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा कि भारत और आंस्ट्रेलिया के बीच खेले गए दूसरे टी-ट्वेंटी मैच में भारतिये बल्ले बाजों को तूफानी पारी को देखकर मैं काफी ज्यादा हैरान हूं कि भारतिये बल्ले बाजों ने जीस प्रकार स तूफानी पारी खेली है। वो इस बात का प्रतीक है कि भारत के युवा बल्ले बाज किसी भी खिलाडी से डरने के लिए तैयार नहीं है। तो वही टीम के बल्ले बाज ने आज के मैच में काफी ज्यादा खतरनाक बल्ले बाजी की है। तो वही ब्रांडो में कुल ने बयान देते हुए कहा कि भारतीय टीम की तरफ से सभी बल्ले बाजों ने तूफानी पारी खेलने के साथ बता दिया है कि वह भारत की नई और इनको बल्ले बाजी करने में बिलकुल भी दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ता है। इसके अलाबा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि भारत की तरफ से रिंकु सिंह ने भारतीय बल्ले बाजों में काफी ज्यादा धार पैदा कर दी है। ऐसे भारतीय टीम की तूफानी पारी के चलते कर दी है। जिसको देखकर लग रहा है कि भारत इस तरीके से आने वाले समय में बेहतर प्रदर्शन करेगा। और इस शब्द का को भी अपने नाम कर लेगा। तो इसके अलाबा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा कि भारत की तरफ से इस मैच में कोई भी बल्ले बाज ऐसा नहीं था जिसने बेहतरीन बल्ले बाजी ना की हो। सभी ने अपने तूफानी प्रदर्शन के चलते दिखाएं कि कैसे आपको T20 फॉर्मेट खेलना चाहिए और विरोधी टीम को काफी ज्यादा परेशान करते हुए घुटना टेकने के बयान देते हुए कहा कि भारतिय टीम की तरफ से सभी बल्ले बाजों की तूफानी बैटिंग देखने को मिली है। भारतिय टीम की तरफ से कोई भी खिलाडी ऐसा नहीं था जिसने बेहतरीन पारी ना खेली हो। भारतिय टीम की तरफ से सभी बल्ले बाजों ने शानदार प्रदर्शन किया है। लेकिन सबसे ज्यादा खतरनाक प्रदर्शन रिंकू सिंग ने किया है। जिसके चलते भारत में इतना बड़ा टार्गेट सेट किया है। तो इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है। कि रिंकू सिंह के साथ बाकी खिलाडियों ने तूफानी पारी खेल कर सभी को प्रभावित कर दिया है जो इस बात का प्रतीक है कि भारत की नई जनरेशन हमको विश्व विजेता बनाएगी वहीं गौतम गंभीर ने बयान देते हुए कहा है कि ऑनस्ट्रेलिया के खिलाफ भारतिये टीम के बल्ले बाजों ने शांदार बल्ले बाजी की है और भारतिये टीम की तरफ से कोई भी बल्ले बाज ऐसा नहीं था जिसने बहतरीन बल्ले बाजी ना की हो भारतिये टीम की तरफ से यशस्वी जयस्वाल और इशान किशन के सामने जिस प्रकार से तूफानी पारी खेली उसके चलते भारत में बड़े टार्गेट की न्यू राखी और साथ में राज गायकवाड ने विराट कोहली वाला रोल अदा किया है तो इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि रिंकू सिंह ने महेंदर सिंह धोनी जैसा काम किया है और माकन ने रोहिद शर्मा के साथ प्रदर्शन कर सीनियर खिलाडियों की मौजूदगी का पता भी नहीं चलने दिया जिसको देखकर मैं काफी ज्यादा खुश हूँ तो दोस्तों भारतिये टीम की तूफानी परी को आप 10 में कितने अंक देना चाहते हैं अपनी राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं